हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। दोस्तों आज के इस video में हम देखेंगे कि यदि आपने किसी काम से या किसी कारण से अपनी gmail id को किसी दूसरे डिवाइस या दूसरे कंप्यूटर में लॉगिन किया था किसी काम से और वहां से लॉग आउट करना, साइन आउट करना, वहां से रिमूव करना भूल गए हैं, तो किस तरह से आप अपने घर में बैठे बैठे अपने डिवाइस, अपने फ़ोन से ही अपनी gmail id को वहां से दूसरे कंप्यूटर या दूसरे डिवाइस में जहां पर लॉगिन किए थे वहां से आप हटा सकते हैं। तो आप बहुत आसान तरीके से कर पाएंगे। तो चलिए हम आपका एक सेकंड भी वेस्ट के बिना आपको दिखा देते हैं कि कैसे करना है। दोस्त यहाँ पर आप अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाएंगे या फिर सेटिंग में आप यहाँ से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। ये सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, इस तरह से आप सेटिंग में आ जाएंगे। सेटिंग में आने के बाद आप दोस्त यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आप गूगल का ऑप्शन मिल जाता है, यहीं पर आपको क्लिक करना होता है। यहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको देखने को मिलता है manage your Google account. Manage your Google account पर आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको देख सकते हैं एक gmail id दिख रही है। अब दोस्त यहाँ पर हो सकता है आपकी यही gmail id जो आपको दिख रही है यहाँ पर आपके मोबाइल में, ये gmail id को आप चेक करना चाहते हैं या फिर आप इस gmail id को ही आपको पता है कि इसी को आपने लॉगिन किया था दूसरे डिवाइस में, दूसरे कंप्यूटर में, तो आपको इसी gmail id को हटाना है दूसरे डिवाइस से। तो यहाँ पर आपके वो मेल आईडी सेलेक्ट होना चाहिए। अगर नहीं है यहाँ पर वो gmail id select, तो आप एरो के निशान में क्लिक करेंगे। सबसे पहले उस gmail id को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे जो gmail id को आपने दूसरे डिवाइस या दूसरे कंप्यूटर में लॉगिन किए थे, ठीक है ना। नहीं है तो ऐड अनदर अकाउंट पर क्लिक करके उस gmail id को पहले यहाँ पर आप ऐड कर लीजिए। इतना करने के बाद आपकी gmail id यहाँ पर आ जाएगी। अब आपकी gmail id यहाँ पर आ जाती है तो अब क्या करना है, किस तरह से आप दूसरे डिवाइस से अपने फ़ोन से ही घर बैठे बैठे ही दूसरे डिवाइस अपना gmail id को लॉग आउट, साइन आउट अथवा रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों एक चीज़ और मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि आपकी जो gmail id होती है वही गूगल अकाउंट होता है। यदि आप गूगल अकाउंट लिख के सर्च कर रहे हैं कि अपना गूगल अकाउंट दूसरे फ़ोन से लॉग आउट कैसे करें, तो ये बस यही प्रोसेस है दोनों के लिए, ठीक है ना, क्योंकि gmail id आपका गूगल अकाउंट होता है, यहीं से आकर करना पड़ेगा आपको। अब दोस्त करना क्या है, इसके लिए आपको दोस्त यहाँ पर आना होगा सिक्योरिटी के ऑप्शन में। अब सिक्योरिटी के ऑप्शन में इसलिए फ्रेंड क्योंकि सिक्योरिटी ही रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि दोस्त ये सिक्योरिटी की ही एक्टिविटी है। आपने किसी दूसरे डिवाइस में लॉगिन किया था तो दोस्त आपको सिक्योरिटी में आना पड़ेगा, अपने फ़ोन में अपने डिवाइस में सिक्योरिटी के ऑप्शन में आना पड़ेगा। अब यहीं से आप चेक कर पाएंगे, स्क्रॉल डाउन करते हुए आएंगे नीचे की ओर, आपको दिखाता हूं कि आप कैसे देखेंगे कि आपका जो gmail id किन किन डिवाइस में लॉगिन है और उनको आप लॉग आउट, साइन आउट अथवा रिमूव कैसे करेंगे। अब यहीं से आप कर पाएंगे। उसके लिए आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आना है। देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है your devices. Your devices का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर आपको नीचे मिलता है manage all devices. Manage all devices पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करते हैं मैनेज ऑल डिवाइसेस पे तो आपके सामने इस तरह से कुछ इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्त यहाँ पर आपका जो करंट में डिवाइस है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये gmail id जो आपको दिख रही है प्रोफाइल, ये gmail id हमने अभी जस्ट अपने ही फ़ोन में लॉगिन कर रखा है, तो करंट सेशन दिखा रहा है कि हमारा इसी में लॉगिन है। और दूसरा किस में लॉगिन है, 33 मिनट पहले मैंने लॉगिन किया था इस फ़ोन में। दोस्त यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइम भी बता रहा है, 33 मिनट पहले हमने इस Redmi Note 11 Pro 5G में हमने लॉगिन किया था। अगर आपने किसी कंप्यूटर में लॉगिन किया होगा तो यहाँ पे कंप्यूटर दिखाएगा, ठीक है ना। यदि आप कहीं पर भी लॉगिन किया है लैपटॉप में कहीं पर भी, तो इसी तरह से चेक करना पड़ेगा, इसी तरह यहाँ पर आना पड़ेगा, यहीं पर आपको पता चलेगा, यहीं पर देखने को मिलेगा।
दोस्तों इस gmail id को हमने गूगल क्रोम में भी हमने लॉगिन कर रखा है, तो यहाँ पे वो भी दिखा रहा है। बट हम आज की इस वीडियो में देख रहे हैं कि दूसरे डिवाइस से, दूसरे कंप्यूटर से कैसे हटाएंगे। तो जैसे हम डिवाइस में कर रहे हैं उसी तरह से आप कंप्यूटर में भी कर लेंगे। डिवाइस के लिए दोस्त यहाँ पे आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, एक बार क्लिक करेंगे, बस आपको यहाँ पर एक बार क्लिक करना होता है। अब आपके सामने इस तरह से Redmi Note 11 Pro Plus 5G हमारा फ़ोन, जो दूसरा फ़ोन है जिस पर हमने लॉगिन किया था, हमारे फैमिली मेम्बर का है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने उस पर लॉगिन किया था तो ये हमारा दिखा रहा है। और जो ये फ़ोन मैं यूज़ कर रहा हूँ सैमसंग का फ़ोन है, सैमसंग A21s है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बैक में, यहाँ पे गैलेक्सी A21s में हमारा करंट सेशन चल रहा है, करंट में लॉगिन है। और यहाँ से हम हटाना चाहते हैं Redmi Note 11 से, तो यहाँ पर हम क्लिक कर लिए हैं और साइन आउट का ऑप्शन आ रहा है, तो हम साइन आउट कर देंगे तो यहाँ से ये हट जाएगा। ठीक है, तो हम साइन आउट कर देते हैं। जैसे कि देख सकते हैं आप, यहाँ से मैं साइन आउट करता हूँ तो यहाँ पर sign out on Redmi Note 11 Pro 5G, तो हम साइन आउट पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं finished but some apps might still have access. Okay, हम ओके कर देते हैं, लेकिन हमारा रेडमी से हमारा जो है ये हट चुका है। हमारा जो रेडमी फ़ोन में साइन इन था वहाँ से ये हट चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अब ये हट गया है, अब यहाँ से अब हट गया है। अब यदि आपने अपने ही फ़ोन में ब्राउज़र में, कहीं क्रोम ब्राउज़र में, सैमसंग ब्राउज़र में कहीं पर भी लॉगिन कर रखा तो वो चीज़ भी यहाँ पे दिखा रहा है, वो उसका भी टाइम दिखा रहा है। यदि आप ब्राउज़र से भी सभी जगह हटाना चाहते हैं तो यहाँ से आप सबको एक एक करके आप हटा सकते हैं। ठीक है ना, इस तरह से आप यहाँ पे आएंगे और साइन आउट पर क्लिक करेंगे तो हर एक ब्राउज़र से हटता जाएगा और आपके फ़ोन बस में लॉगिन रहेगा। जैसे कि यहाँ पर ये your current session चल रहा है। ठीक है, बाकी से यदि आप हटाना चाहते हैं तो आप इसी तरह से हटा सकते हैं। अब दोस्त हम आएंगे और बैक आते हैं और एक चीज़ दिखा देते हैं आपको कि third party apps with account access, आपका जो जीमेल है ना, ये gmail id, इससे थर्ड पार्टी कौन कौन से एक्सेस ले रखे हैं, कौन कौन से एप्लीकेशंस लिंक हैं, ये देख सकते हैं यहाँ से। यदि आप इस पर वीडियो चाहते हैं कि इनको भी कैसे हटाना, कैसे रिमूव करना है, आप हमें comment करिएगा तो हम इस पर भी वीडियो बनाएंगे। Thank you. Channel visit करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएंगे तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है, हम आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लाएंगे।